आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Doubtnut पर आप पाएं कोटा के बेस्ट और टॉप टीचर्स जैसे NV sir, GB sir, Akanksha ma'am की फ्री वीडियो लेक्चर्स। आज ही डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप।
हेलो गाइस, तो कंटिन्यू करते हैं हम अपना chapter photosynthesis in higher plants. Okay, last video में हमने देखा था कि जो लाइट रिएक्शन है उसके basic प्रोसेस क्या क्या हो रहे हैं और उसमें क्या मिलता है, एटीपी मिलता है, एनएडीपीएच मिलता है, ऑक्सीजन भी मिलता है। ठीक है, तो ऑक्सीजन तो डिफ्यूजन के थ्रू बाहर निकल चुका है, लेकिन हम देखेंगे कि एटीपी और एनएडीपीएच जो ये एनर्जी मॉलिक्यूल्स हैं ये यूज कहाँ पे हो रहे हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। अब देखो फर्स्ट टॉपिक अपना यही है कि where the ATP and NADPH are used. तो हमने क्या देखा था, प्रोडक्ट्स ऑफ लाइट रिएक्शन कौन कौन से हैं, एटीपी, एनएडीपीएच और O2। ठीक है, अब जैसे कि मैंने बताया कि O2 जो होता है अपना डिफ्यूज कर जाता है आउट ऑफ क्लोरोप्लास्ट, लेकिन अपना जो एटीपी होता है एंड एनएडीपीएच जो होते हैं इनको यूज किया जाता है किसके लिए, ऐसी प्रोसेस के लिए जिसकी हेल्प से सिंथेसिस होता है किसका, फूड का, और more accurately we can say sugars का। तो बेसिकली ये सब किस में हेल्प कर रहे हैं, शुगर के फॉर्मेशन में, और we can say they are helping in biosynthetic phase of photosynthesis. जो लाइट रिएक्शन था, एक बार हम यहाँ पे फिर से मेंशन कर देते हैं, वो था अपना फोटोकेमिकल फेज। ठीक है, और ये क्या है अपना बायोसिंथेटिक फेज ऑफ Photosynthesis. अब कहने को तो देखो ये प्रोसेस जो है अपना लाइट रिएक्शन पे डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन उसके प्रोडक्ट्स पे तो डिपेंडेंट है। तो आगे इन्होंने ये लिख रखा है कि जो प्रोसेस है अपना डायरेक्टली डिपेंड नहीं करता किस पे, लाइट पे, लेकिन उसके प्रोडक्ट्स पे डिपेंड करता है। अब एक क्वेश्चन आता होगा कि हाँ भाई इसको हम कैसे वेरीफाई कर सकते हैं, कैसे आप कह सकते हैं कि अपना जो डार्क रिएक्शन है ये लाइट के प्रोडक्ट्स पे डिपेंड कर रहा है। तो सिंपल सी बात है, हमारा बायोसिंथेटिक फेज जो है वो स्टार्ट करता है कब, जब लाइट रिएक्शन होने लगते हैं। ठीक है, लेकिन जैसे ही लाइट अनअवेलेबल हो जाती है तो अपना बायोसिंथेटिक प्रोसेस भी होता है वो थोड़े टाइम बाद रुक जाता है। ठीक है, अब जैसे ही फिर से इसको लाइट मिलती है फिर से अपना बायोसिंथेटिक फेज जो है स्टार्ट कर जाता है। ठीक है, तो इससे हमें क्या पता लग रहा है कि ये डिपेंड कर रहा है किसके ऊपर, लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स पे। अब देखो नीचे एक क्वेश्चन दे रखा है कि can we say biosynthetic phase as dark reaction is a misnomer. Misnomer का मतलब कि क्या हम कह सकते हैं कि जो बायोसिंथेटिक फेज को हम डार्क रिएक्शन बाकी बार बार ही रेफर कर रहे हैं ये इनकरेक्ट है? तो हम कह सकते हैं कि हाँ ये इनकरेक्ट है। क्यों? क्योंकि अब ऐसा नहीं है कि अपना डार्क में अकर कर रहा है, बस डिफरेंस क्या है कि ये लाइट पे डायरेक्टली डिपेंडेंट नहीं है, और we can say कैसा है, लाइट इंडिपेंडेंट है।
ठीक है। अब इसलिए इसको डार्क रिएक्शन कहना गलत होगा। क्यों? अब डार्क रिएक्शन से क्या लग रहा है कि भाई सुबह के टाइम तो अपना लाइट रिएक्शन हो रहा है, डार्क यानी कि रात के टाइम अपना बायोसिंथेटिक फेज होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। पूरे दिन बायोसिंथेटिक फेज होता रहता है, पूरे दिन शुगर्स का फॉर्मेशन होता रहता है, बस ये लाइट पे डिपेंडेंट नहीं होता, ठीक है। इसमें फोटोकेमिकल प्रोसेसेस वगैरह नहीं होती, इसलिए इसको डार्क रिएक्शन कहना क्या होगा, एक मिसनोमर होगा। तो एग्जाम में ये स्टेटमेंट के फॉर्म में आ सकता है। तो अब देखो, हम जब चैप्टर स्टार्ट कर रहे थे तो अर्ली एक्सपेरिमेंट्स के अंदर हमने एक इक्वेशन पढ़ी थी क्या, कि जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को कंबाइन करते हैं वाटर के साथ तो हमें क्या मिलता है, C H two O whole N. ये क्या था अपना एम्पेरिकल इक्वेशन था, किसका, ऑफ शुगर्स का, ठीक है, कह सकते हैं Photosynthesis का, शुगर्स का नहीं Photosynthesis का, जहाँ पे ये अपना C H two O N represent कर रहा था शुगर्स। तो अब साइंटिस्ट ने सोचा कि इसका जो बीच का प्रोसेस है या जो फिक्सेशन हो रहा है कार्बन डाइऑक्साइड का, ये सब हो कैसे रहा है, ठीक है। ये पूरी Photosynthesis की जो basic इक्वेशन दे रखी थी, इसके पीछे मतलब राज क्या है, जो पीछे बैकग्राउंड में सारा प्रोसेस हो रहा है वो कौन-कौन से हो रहे हैं। तो अपने एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, मेलविन केल्विन। इन्होंने क्या करा, इन्होंने फोटोसिंथेटिक कार्बन को यूज करा, किसके अंदर, एल्गल Photosynthesis के अंदर, ठीक है। यानी कि जो उसको कार्बन डाइऑक्साइड प्रोवाइड किया गया उसको क्या दे दिया, रेडियो एक्टिव कार्बन। और इससे क्या पता लगा कि अपना जो फर्स्ट प्रोडक्ट होता है कार्बन से, कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन का, वो थ्री कार्बन ऑर्गेनिक कंपाउंड था, ठीक है। अब उन्होंने क्या करा, पूरा का पूरा जो बायोसिंथेटिक साइकिल था उसको डिस्कवर करा और क्या नाम दिया, केल्विन साइकिल नाम दिया अपने नाम के बेसिस पे, ठीक है। और फर्स्ट प्रोडक्ट जो इन्होंने बोला कि वो कौन सा बन रहा है, वो बन रहा है थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में इसको हम क्या कहते हैं, पीजीए कहते हैं। अब ये पूछ रहा है कि यहाँ पे how many carbon atom does it have, तो अब जाहिर सी बात है बोला है कि थ्री कार्बनिक एसिड है तो यहाँ पे थ्री कार्बन एटम ही होंगे, थ्री सी कंपाउंड है तो, ठीक है। आगे मूव करते हैं। अब देखो साइंटिस्ट ने ये जानने की कोशिश करी कि क्या सारे प्लांट्स के अंदर ही हमें फर्स्ट प्रोडक्ट पीजीए मिलता है, तो वाइड रेंज ऑफ प्लांट्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट्स कंडक्ट किए गए, ठीक है। और हमें क्या पता क्या लगा कि नहीं, ऐसा नहीं है। जब सी ओ टू का फिक्सेशन होता है तो कुछ कुछ प्लांट्स के अंदर हमें एक और प्रोडक्ट देखने को मिलता है और वो कौन सा है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, यानी कि ओ ए ए। अब ये थ्री सी कंपाउंड नहीं बल्कि फोर सी कंपाउंड है, that means कि इसके अंदर चार कार्बन एटम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अब प्लांट्स जो थे उनको दो कैटेगरीज में क्लासीफाई कर दिया, सी थ्री प्लांट्स और C four plants according to their first C O two fixated product, ठीक है। तो अब हम देखेंगे क्या सी थ्री प्लांट्स की सी थ्री साइकिल और सी फोर प्लांट्स की सी फोर पाथवे या सी फोर साइकिल, ठीक है। तो अब I guess आपको समझ में आ चुका है कि सी फोर पाथवे और सी थ्री पाथवे क्यों कहते हैं, इनके फर्स्ट प्रोडक्ट की वजह से, ठीक है। सी थ्री पाथवे जो था अपना, ये डिस्कवर करा था किसने? कैल्विन ने, तो उसको कैल्विन साइकिल भी कह देते हैं। ओके, और सी फोर पाथवे जो था अपना, हम आगे देखेंगे, ये हैच स्लैक ने डिस्कवर करा था, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं? Hatch and Slack pathway. Okay, इसको हम आगे भी देखेंगे। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और आता है कि हमारा प्राइमरी एक्सेप्टर कौन होता है ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो साइंटिस्ट ने क्या सोचा, देखो अब आप खुद ही थोड़ी कॉमन सेंस लगाओ कि सी फोर के अंदर अपना प्रोडक्ट जो है, फर्स्ट प्रोडक्ट कौन सा बन रहा है, फोर सी बन रहा है। तो इनको क्या लगा कि प्राइमरी एक्सेप्टर जो होगा वो कोई थ्री सी कंपाउंड होगा, तभी उसके साथ एक कार्बन डाइऑक्साइड मिलके क्या बन रहा है अपना फोर सी कंपाउंड मिल रहा है। कैल्विन साइकिल के केस में हमें सी थ्री प्रोडक्ट मिल रहा था, तो उनको क्या लगा कि उस केस में अपना क्या है, कोई टू सी प्रोडक्ट है जो कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेप्ट करके क्या बना रहा है, एक थ्री सी प्रोडक्ट यानी कि पीजीए फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। लेकिन ऐसा नहीं है। जब एक्सपेरिमेंट्स किए गए तो हमें क्या पता लगा कि अपना जो प्राइमरी एक्सेप्टर है कार्बन डाइऑक्साइड का वो है एक फाइव सी कार्बन कंपाउंड जिसका नाम क्या है, राइबुलोस बाइफॉस्फेट और we can say R U B P. Okay, अब ये कैसे पॉसिबल है कि फाइव सी कंपाउंड से थ्री सी कंपाउंड मिल रहा है, तो हम इसको फर्दर आगे जब कैल्विन साइकिल स्टडी करेंगे तो देखेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे अपने एक एंजाइम भी इन्वॉल्व होती है और जिसका नाम क्या है, रुबिस्को। ओके, अब इसका फुल फॉर्म भी क्या है, देखो राइबुलोस बाइफॉस्फेट, सेम यही है। C O, C stand for carboxylase, okay, and O stand for oxygenase. That means कि इससे क्या पता लग रहा है कि ये जो अपनी एंजाइम है ये कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन दोनों के साथ वर्क करती है। और इसका क्या फंक्शन है, जब आर यू बी पी अपना सी ओ टू के साथ कंबाइन करता है तो उस रिएक्शन को ये कैटलाइज करती है। ठीक है, आगे जाके हम देखेंगे कभी-कभी जब हाई कंसंट्रेशन होता है किसका, ऑक्सीजन का, ठीक है, जब बहुत ज़्यादा होता है। देखो वैसे तो क्या है कि अपनी जो एंजाइम है ये प्रेफर करती है किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को ज़्यादा। ठीक है, तो जब कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन और ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन बराबर होगी तो हमेशा ये सी ओ टू को प्रेफर करेगी और सी ओ टू को अटैच करवाएगी किसके साथ, आर यू बी पी के साथ। ठीक है, लेकिन जब सी ओ टू का कंसंट्रेशन बहुत ही ज़्यादा हो जाता है तो क्या होगा, अपना रुबिस्को ऑक्सीजन को कंबाइन करवाती है किसके साथ, आर यू बी पी के साथ। That means कि उस केस में अपना प्लांट जो है वो ऑक्सीजन कंज्यूम करता है, समझ रहे हैं आप, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं फोटो रेस्पिरेशन। और ये प्रोसेस भी हम आगे देखेंगे। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, सी टू पाथवे। और क्यों कहते हैं सी टू पाथवे, जाहिर सी बात है कि इसका पहला जो प्रोडक्ट होगा उसमें दो कार्बन होंगे या दो कार्बन एटम का होगा। ओके, अब स्टार्ट करते हैं हम कैल्विन साइकिल। हमने basic इंफॉर्मेशन सारी ले ली है। अब देखो एक इंपॉर्टेंट बात, अपना जो कैल्विन साइकिल होता है, कैल्विन पाथवे जो होता है, ये अकर करता है इन ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट्स, ठीक है। It does not matter कि वो सी थ्री है या सी फोर है, हम आगे जाके देखेंगे सी फोर प्लांट्स में और सी थ्री प्लांट्स में क्या डिफरेंस होता है। ये जब हम सी फोर पाथवे पढ़ेंगे तो हम देखेंगे। बेसिकली वहाँ पे अपना जो ये पूरा बायोसिंथेटिक पाथवे है, ठीक है, वो दो टाइप ऑफ सेल्स में होता है। यहाँ पे तो क्या है कि कैल्विन साइकिल जो है अपना ये अकर करेगा किसके अंदर, मीजोफिल सेल्स के अंदर, ठीक है। वहाँ पे हम देखेंगे कि मीजोफिल्स के साथ साथ बंडल शीट सेल्स भी इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। तो सी फोर पाथवे जो होता है उसके अंदर सी फोर साइकिल तो होती होती है, साथ ही साथ सी थ्री साइकिल भी होती है। ओके, तो अब वापस आते हैं हम कैल्विन साइकिल पे। यहाँ पे अपनी तीन स्टेजेस होती हैं, कौन कौन सी, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन एंड रीजनरेशन। अब देखो कार्बोक्सिलेशन में क्या होता है, सबसे पहली बात इस स्टेप में फिक्सेशन होता है सी ओ टू का, किसके अंदर, स्टेबल ऑर्गेनिक इंटरमीडिएट के अंदर, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या करवाया जाता है, सी ओ टू को अटैच करवाया जाता है किसके साथ, आर यू बी पी के साथ, ठीक है। अब कार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या होता है, जब हम किसी सब्सटेंस के अंदर या कंपाउंड के अंदर सी ओ टू अटैच करवाते हैं तो वही होता है अपना कार्बोक्सिलेशन। तो यहाँ पे सी ओ टू को यूटिलाइज करा जाता है किसके लिए, कार्बोक्सिलेशन ऑफ आर यू बी पी के लिए, ठीक है। और जैसे कि हमने पहले बताया था, इस रिएक्शन के लिए एक एंजाइम का यूज होता है, ठीक है, जिसका नाम क्या था, आर यू बी पी कार्बोक्सिलेस, और इसको आप क्या कह सकते हैं, रुबिस्को, ठीक है। अब इसकी वजह से, यानी कि इस रिएक्शन की वजह से हमें यहाँ पे क्या मिलते हैं, दो molecules of three C compound. अब देखो होता क्या है कि आपको मिलना क्या चाहिए था, आर यू बी पी अपना फाइव सी कंपाउंड है और एक कार्बन यहाँ से भी आया, ठीक है, यानी कि वन सी, तो हमें क्या मिलना चाहिए था, सिक्स सी कंपाउंड। लेकिन ये जो प्रोडक्ट मिलता है, यानी कि सिक्स सी कंपाउंड जो बनता है वो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होता है, ठीक है। तो ये खुद को क्या कर लेता है, ब्रेक कर लेता है किसके अंदर, दो थ्री सी कंपाउंड के अंदर, और इस थ्री थ्री सी कंपाउंड का नाम ही क्या होता है, पीजीए। सिंपल सी बात है, ठीक है। लास्ट में इन्होंने यही बता रखा है कि जो अपनी एंजाइम है आर यू बी पी कार्बोक्सिलेस, ठीक है, ये ऑक्सीजनेशन एक्टिविटी में भी यूज होती है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, R U B P carboxylase and oxygenase और रुबिस्को, ठीक है। तो अब आते हैं हम साइकिल के डायग्राम पे भी और नेक्स्ट स्टेप पे भी मूव करते हैं। तो यहाँ पे आप देखो ये रहा अपना आर यू बी पी, यहाँ पे क्या आया, सी ओ टू आया, ठीक है, वाटर आया, इन दोनों की हेल्प से कार्बोक्सिलेशन हुआ, यानी कि ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का इसके साथ अटैचमेंट हुआ, और यहाँ पे हमें क्या मिला, दो मॉलिक्यूल्स ऑफ थ्री सी कंपाउंड, ठीक है। और यहाँ पे रुबिस्को एंजाइम लिख देते हैं क्योंकि रिएक्शन उस एंजाइम ने कैटलाइज किया।
अब सेकंड स्टेप हमने क्या कहा था कि होगा रिडक्शन। तो रिडक्शन अपना क्या है, ये सीरीज ऑफ रिएक्शन है जिसकी हेल्प से फॉर्मेशन होता है किसका, ग्लूकोज का। यानी कि अब फाइनली इस स्टेप में हमें ग्लूकोज मिलता है और हमें पता है कि अपना ग्लूकोज दो ग्लूकोज मॉलिक्यूल कंबाइंड करके क्या बना देते हैं, स्टार्च बना देते हैं, ठीक है। हमने ट्रांसपोर्ट में भी पढ़ा था कि जो मेन ट्रांसपोर्टिंग शुगर होता है अपना वो कौन सा होता है, सुक्रोज होता है, ठीक है। तो अब इस स्टेप में क्या होता है, ये स्टेप यूटिलाइज करता है दो मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी साथ ही साथ दो मॉलिक्यूल्स ऑफ एनएडीपीएच, किसके लिए, रिडक्शन के लिए, ठीक है, पर CO2 molecule. अब एनसीईआरटी में क्या कर रखा है, ये जो स्टेप है देखो एक ही उसमें दिखा रखा है कि थ्री फॉस्फोग्लिसरेट से क्या बन गया, डायरेक्टली ट्रायोस फॉस्फेट बन गया। तो इसको अगर हम थोड़ा इलेबोरेट करके दिखाएं तो यहाँ पे इसके अंदर रिडक्शन के अंदर अपने दो प्रोसेसेस होती हैं, ओके। तो सबसे पहले थ्री फॉस्फो ग्लिसरिक एसिड और we can say PGA, इसको क्या किया जाता है, फॉस्फोरिलेट किया जाता है और we can say इसके अंदर फॉस्फेट ऐड किया जाता है। तो यहाँ पे कंजम्पशन होता है एटीपी का और यहाँ पे हमें क्या मिलता है, एडीपी। अब देखो ये सारे वो एटीपीज यूज हो रहे हैं जो बने थे ड्यूरिंग लाइट रिएक्शन। अब हमें यहाँ पे क्या मिलता है, वन थ्री डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड। अब फॉस्फेट ऐड हो गया है तो डाईफॉस्फोग्लिसरिक एसिड हो गया, ठीक है। अब हमारे पास कितने मॉलिक्यूल्स थे, थ्री सी के दो मॉलिक्यूल्स थे पीजीए के। तो जाहिर सी बात है कि एक के लिए एक एटीपी यूज हो रहा है तो दो के लिए दो एटीपी यूज होंगे, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे, तो अब finally one three phosphoglyceric acid जो है, डाइफॉस्फोग्लिसरिक एसिड, इसका होगा रिडक्शन और ये होता है किसकी हेल्प से, एनएडीपीएच की हेल्प से। तो ये अपना कन्वर्ट हो जाता है किसमें, एनएडीपी में। और यहाँ पे हमें क्या मिलता है, ग्लिसरल्डिहाइड फॉस्फेट, ठीक है। और इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम ट्रायोस फॉस्फेट भी कहते हैं। अब इसके भी दो मॉलिक्यूल्स यहाँ पे बने थे, तो अब जाहिर सी बात है कि सब में हमें क्या लगाना पड़ेगा, टू टू लगाना पड़ेगा, यानी कि अपने पर सी ओ टू मॉलिक्यूल, ठीक है, पर सी ओ टू मॉलिक्यूल दो एटीपी और दो एनएडीपी एच ये कंज्यूम हो रहे हैं कौन से फेस में, रिडक्शन वाले फेस में। अब हमने स्पेशली रिडक्शन मेंशन करा है, क्यों, क्योंकि आप देखेंगे कि रीजनरेशन वाले फेस में भी एटीपी का कंजम्पशन होता है। अब आगे मूव करते हैं, यहाँ पे क्या कह रखा है कि the fixation of six molecules of CO two and six tons of cycles are required for removal of one molecule of glucose. अब देखो सबको पता है कि अपना ग्लूकोज जो है वो एक सिक्स सी कंपाउंड है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve O six. तो इसके लिए हमें कितने कार्बन चाहिए, सिक्स कार्बन चाहिए। तो सिक्स कार्बन्स जाहिर सी बात है कि सिक्स टन्स में आएँगे। अब उसके लिए CO2 को सिक्स टाइम्स फिक्स करना पड़ेगा। अब हमने क्या बोला कि रिडक्शन में दो एटीपी मॉलिक्यूल्स और दो NADPH मॉलिक्यूल्स पर CO2 molecule जा रहे हैं, ठीक है। तो सिक्स के लिए कितने जाएंगे? जाहिर सी बात है कि एक के लिए दो है, यानी कि सिक्स के लिए बारह, ठीक है, एक के डबल लग रहे हैं, यानी कि सिक्स के लिए बारह, तो बारह एटीपी और साथ ही साथ बारह NADPH, ये अपने लगेंगे रिडक्शन वाले फेस में, ठीक है। अब लास्ट फेज होता है अपना रीजनरेशन। इस फेस में हम क्या देखेंगे, अपना जो आरयूबीपी यूज हुआ है, ठीक है, वो वापस से क्या होता है, रीजनरेट होता है। अब इसके अंदर क्या कह रहा है कि रीजनरेशन जो होता है, steps require one ATP for phosphorylation to form RuBP. तो अब देखो वापस इसी साइकिल पे आते हैं। यहाँ पे हमें क्या मिले थे फाइनली रिडक्शन के बाद दो मॉलिक्यूल्स ऑफ ट्रायोस फॉस्फेट और we can say glyceraldehyde three phosphate. Okay, तो इसको समझने के लिए हम मानते हैं कि हमारे पास सिक्स CO2 molecules हैं। अब जाहिर सी बात है कि जब एक CO2 molecule एक RuBP के साथ कंबाइन करेगा तो सिक्स किसके साथ कंबाइन करेंगे, सिक्स RuBP molecule के साथ। यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, PGA phosphoglyceric acid, ठीक है, जो कि अपना थ्री सी कंपाउंड है। कितने मॉलिक्यूल्स मिलने चाहिए इसके, सिक्स मॉलिक्यूल्स मिलने चाहिए। लेकिन पीछे मैंने आपको समझाया था क्या कि one molecule of five C compound plus one molecule of carbon dioxide और we can say one C compound, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, one molecule of six C compound. लेकिन ये अनस्टेबल होता है तो ये खुद को ब्रेक कर लेता है किसके अंदर, two molecules of three C compound. तो यहीं पे एक कॉन्सेप्ट लगेगा। अब यहाँ पे कितने हैं, six molecules, six molecules of five C compound and one C compound. इसके कॉम्बिनेशन से हमें यहाँ पे क्या मिलना चाहिए, six molecules of six C compound. लेकिन ये सिक्स सी कंपाउंड अनस्टेबल होता है तो खुद को ब्रेक कर लेता है किसके अंदर, सिक्स मॉलिक्यूल्स ऑफ यहाँ पे हो जाएगा और ये हो जाएगा कितना, फर्दर खुद को दो में ब्रेक कर लेगा और यहाँ पे थ्री सी कंपाउंड। तो सिक्स इंटू कितना हो जाएगा, टू, ट्वेल्व। तो यहाँ पे हमें क्या मिलते हैं, twelve molecules of three phosphoglyceric acid, ठीक है। अब हमने बताया था कि एक फॉस्फोग्लिसरिक एसिड के लिए एक एटीपी, ट्वेल्व के लिए ट्वेल्व एटीपी, ठीक है। अब यहाँ पे भी क्या मिलेंगे, twelve one three diphosphoglyceric acid. आगे मूव करते हैं, अब यहाँ पे भी फिर से ये भी ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व एन ए डी पी एच, ये भी ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। और फिर से यहाँ पे ट्रायोस फॉस्फेट के भी ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स मिलेंगे, ठीक है। अब होता क्या है कि इस वाले स्टेप के बाद अपना स्टार्ट होता है कि लास्ट स्टेप है रिडक्शन का। तो इसमें से ट्वेल्व में से दो अपने ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट चले जाते हैं किसके लिए, शुगर फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। और ये दो थ्री सी कंपाउंड मिलके, दो थ्री सी कंपाउंड है, ठीक है, तो दो मिलके एक सिक्स सी कंपाउंड बनाते हैं, यानी कि अपना ग्लूकोज बनाते हैं। सिंपल सी बात है, बहुत ही इजी है, सिंपल मैथ्स है इसके अंदर। अब बचे अपने क्या, टेन ट्रायोस फॉस्फेट, ओके, और we can say glyceraldehyde phosphate. अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है अपना रीजनरेशन फेज। यहाँ पे होगा फोटो सॉरी फॉस्फोरिलेशन, यानी कि एटीपी को यूज करके फॉस्फेट ऐड किया जाएगा। अब ये अपना थ्री सी कंपाउंड है, तो फाइनली अब हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, फिर से मिल जाएगा आर यू बी पी। अगर देखो हम यहाँ पे सिंपल मैथ्स लगाएं पहले की तरह, तो हमें क्या मिलना चाहिए, हमें आर यू बी पी के सिक्स मॉलिक्यूल्स चाहिए वापस, ठीक है। अगर मान लो चलो सिक्स भी नहीं मिलते, यहाँ से अगर थ्री सी देखें, अगर इसको हम फाइव मॉलिक्यूल्स कर दें तो यहाँ पे सिक्स ही हो जाएगा। अब सिक्स ही तो आर यू बी पी नहीं होता, तो इसको बेसिकली कह सकते हैं इसकी कुछ ऐसी अरेंजमेंट हो जाती है या कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जिस वजह से हमें क्या मिलता है, यहाँ पे सिक्स मॉलिक्यूल्स मिल जाते हैं और ये कितना हो जाता है, फाइव सी हो जाता है, ठीक है। तो अब हमें अपना आर यू बी पी वापस मिल चुका है और ये क्या है अपना regeneration phase. Ten triose phosphate से six molecules of R U B P जब बनते हैं तो उसके फॉस्फोरिलेशन में हमें सिक्स एटीपी लगते हैं। अब टोटल एटीपी एक ग्लूकोज बनाने के लिए कितने लगे, देखो रिक्वायरमेंट क्या क्या आया, छः तो अपने को कार्बन डाइऑक्साइड लगे, बारह एटीपी रिडक्शन वाले फेस में लगे थे और बारह ही एनएडीपीएच रिडक्शन वाले फेस में लगे थे, ठीक है। ये फर्स्ट था अपना कार्बोक्सिलेशन, ये हो गया रिडक्शन फेस, और लास्ट था रीजनरेशन फेस। तो रीजनरेशन फेस के अंदर अपने सिर्फ एटीपी लगे, वो भी छः। तो टोटल कंजप्शन कितना हुआ, six C O two, eighteen A T P, okay, और ट्वेल्व N A D P H। ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको याद रखना है कि कैल्विन साइकिल में एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के लिए कितना एटीपी और एनएडीपीएच का कंजम्पशन होता है। आते हैं हम वापस एनसीईआरटी पे। तो देखो रीजनरेशन वाले फेज को आप यहाँ से भी समझ सकते हैं कि ये रहा अपना ट्रायोस फॉस्फेट, ठीक है। अब ट्रायोस फॉस्फेट से एक मॉलिक्यूल तो नीचे चले जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा था कि दो मॉलिक्यूल्स हैं, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे भी दो मॉलिक्यूल्स होंगे, दो में से चले जाएगा एक नीचे, बचेगा यहाँ पे एक मॉलिक्यूल, ठीक है। अब एक मॉलिक्यूल से, एक ट्रायोस फॉस्फेट से एक आरयूबीपी बनने के लिए एक एटीपी का ज़रूरत है, और अपनी कार्बन डाइऑक्साइड कितने फिक्स हो रहे हैं, सिक्स फिक्स हो रहे हैं, सिक्स टर्न्स के अंदर। तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे कितने एटीपी लगेंगे, सिक्स एटीपी लगेंगे और यहाँ पे सिक्स एटीपी निकलेंगे, ठीक है। ये था रिडक्शन फेज। यहाँ पे क्या लग रहा है, एक मॉलिक्यूल के लिए एक एटीपी लग रहा है और अपने दो मॉलिक्यूल हैं, तो दो एटीपी और दो एनएडीपीएच लग रहे हैं, ठीक है। एक CO2 के लिए, तो छः के लिए कितने लगेंगे, इंटू सिक्स इंटू सिक्स यानी कि ट्वेल्व एटीपी और ट्वेल्व एनएडीपी। ठीक है, सिंपल सा पॉइंट है। और यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, अपना सुक्रोज मिल जाएगा। ऊपर यहाँ पे भी हम लिख देते हैं क्या, सिक्स मॉलिक्यूल्स ऑफ CO2, और यहाँ पे हमें सिक्स मॉलिक्यूल्स ऑफ RuBP चाहिए होते हैं। तो I guess अब ये कैल्विन साइकिल जो है पूरा अच्छे तरीके से क्लियर हो चुका है। ठीक है, और अब आपको ये वाला पैराग्राफ भी स्टडी करने में कोई दिक्कत नहीं होगा। एवरी CO2 molecule को फिक्स करने के लिए क्या चाहिए, थ्री मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी। कहाँ पे दो तो अपने चाहिए रिडक्शन फेज में, एक चाहिए रीजनरेशन फेज में, और दो मॉलिक्यूल चाहिए एनएडीपीएच के। एनएडीपीएच की जरूरत सिर्फ कहाँ पे है, रिडक्शन फेज में। ठीक है, अब हमें फिक्स कितने करने हैं, वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज, उसके लिए छः टन्स की जरूरत है। That means कि छः टन्स यानी कि सिक्स सी ओ टू को फिक्स करने के लिए अपने को एटीन एटीपी चाहिए और ट्वेल्व एनएडीपीएच चाहिए। आप यहीं से कर सकते हैं, थ्री एटीपी और टू एनएडीपीएच, ये लग रहे हैं किसमें, एक टर्म में, तो सिक्स टन में सिक्स इंटू थ्री और सिक्स इंटू टू, तो एटीन और ट्वेल्व जो हमने पीछे रिजल्ट निकाला था। ओके, अब नेक्स्ट टॉपिक में या कह सकते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम स्टडी करेंगे अपना सी फोर पाथवे। तो see you in the next video. Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।